नमस्कार, आज हम जिस विषय का अध्ययन करेंगे वो है शोध को करने के बाद लिखते कैसे हैं या उसके जो आपके आलेख होते हैं, जो आप डॉक्यूमेंट्स बनाते हैं वो कैसे लिखते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कभी कभी स्टेप्स पूछते हैं, कभी कभी हमसे उससे रिलेटेड चीज़ें पूछ देते हैं। तो हम आज पूरी तरह से डिस्कस करेंगे कि कौन कौन सी चीज़ें इसमें लिखी जाती हैं। पहला टर्म आपका होता है Synopsis या शोध प्रारूप। शोध प्रारूप वह आपका अभिलेख होता है जो शोध करने से पहले हम प्रस्तावित करते हैं। इसको शोध प्रस्ताव, शोध प्रारूप, मतलब हम शोध कैसे करेंगे इसको ये बताता है। दूसरी चीज़ आपका जो होता है आपका शोध प्रबंध, जो आप पूरा शोध लिखते हैं, Thesis, उसको कैसे लिखा जाता है। फिर नेक्स्ट आपका होता है आपका जो जर्नल में छपता है जो research paper, ठीक है। तो तीन प्रकार की चीज़ें इसमें आपको पढ़नी है और तीनों को कैसे लिखना है ये हम आज डिस्कस करेंगे। जब हम कोई शोध करते हैं तो हम एक समस्या लेते हैं, हमने पहले ही सब चीज़ें डिस्कस कर रखी हैं कि कौन कौन सी चीज़ें आपकी होती हैं। तो शोध समस्या आपने ले ली, ठीक है। फिर हम क्या करते हैं, शोध समस्या को लेने के बाद हम उसको बताते हैं कि किस प्रकार से हम इस शोध को करेंगे। तो उसको एक डॉक्यूमेंट के रूप में अभिलेखित करते हैं, उसको कहते हैं शोध प्रारूप या Synopsis. तो हम देखेंगे कि Synopsis के क्या स्टेप होते हैं। इसको शोध प्रारूप या आपका शोध प्रस्ताव कहते हैं। देखिए ध्यान से कैसे हम इसको आइडेंटिफाई करेंगे कि ये क्या होता है। इसमें पहली चीज़ तो आपको ये पता होनी चाहिए कि ये आपका फ्यूचर सेंटेंस होता है, मतलब अभी आपने शोध किया नहीं है, अभी आपको शोध करना है, लेकिन आप एक प्रस्ताव दे रहे हैं कि हम शोध ऐसे करेंगे। जैसे कोई कमेटी बनी तो बोला गया कि ये जैसे आपकी राष्ट्रीय आपकी शिक्षा नीति नहीं आई है, तो पहले इसका प्रस्ताव दिया गया कि हाँ हमको इस प्रकार से इसमें रिकमेंडेशन रहेंगी, हम इस प्रकार से इसमें क्रिया करेंगे। तो जो आपके स्टेप्स होते हैं पहले एक बार दिखाते हैं, तब वो प्रूव होता है, अप्रूव होता है, तब हम उसको करते हैं। तो जो इसमें सेंटेंस होते हैं वो फ्यूचर टेंस में होते हैं कि हम ये चीज़ें लेंगे, ये ऐसे करेंगे, ये हमारे स्टेप होंगे। तो उसमें भी पहला आपका जो पॉइंट होता है, जैसे आप एक फ्रंट पेज बना लेते हैं, उसमें आप यहाँ पे क्या लिखते हैं, अपनी समस्या लेते हैं, यहाँ आपके यूनिवर्सिटी का लोगो यहाँ लिखते हैं कि शोध प्रस्ताव है ये ये, यहाँ अपना शोधार्थी या शोधार्थिनी, यहाँ आपके जो गाइड होते हैं उनका नाम, नीचे सेंटर। तो इस प्रकार से आप फ्रंट पेज बना लेते हैं। दूसरी चीज़, आप फर्स्ट जो आप उसमें स्टेप लेते हैं वो होते हैं भूमिका या प्रस्तावना, कि हम उस समस्या की भूमिका रखते हैं जो जिस पे हमें अध्ययन करना है। इसके बाद कभी कभी एक स्टेप अलग से लिख देते हैं कि उस पर जो हमने अध्ययन किए हैं, संबंधित साहित्य का अध्ययन, जो उससे रिलेटेड हमने रिसर्चेस देखी हैं, कहीं बुक पढ़ा है, उसके भी बात करते हैं। लेकिन क्या करते हैं, कभी कभी इसी प्रस्तावना या भूमिका में ही छोटा सा लास्ट में दे देते हैं कि इस सन में इन्होंने ये काम किया, इस बुक में ये है, या इन्होंने इस विषय में ये अध्ययन किया है, ये रिजल्ट प्राप्त किया। फिर आपका उसका उसके बाद का स्टेप होता है शोध का औचित्य, अर्थात या इसको एक और पॉइंट कहते हैं अध्ययन की आवश्यकता। हमने भूमिका रख दी, लेकिन हमने ये समस्या क्यों ली, इसको बताने के लिए हम दूसरा पॉइंट लेते हैं इसमें अध्ययन की आवश्यकता। ये बहुत इंपॉर्टेंट आपका होता है। अध्ययन की आवश्यकता में हमें ये बताना होता है कि हमने यही समस्या क्यों ली, जैसे हमने टीचिंग मेथड पे हमको अध्ययन करना है तो आगमन विधि, तो हमने आगमन विधि पे अध्ययन क्यों किया, हमने प्रयोगशाला पे क्यों नहीं किया? तो हम बताते हैं कि ये चीज़ें थी, ये कंडीशन नहीं, हम शिक्षण में के दौरान ये ये प्रॉब्लम फेस कर रहे थे, या हमें लगता है कि इस पर अभी काम कम हुआ है, ये ये क्षेत्र में, या इस लेवल पे नहीं हुआ, हायर पे नहीं हुआ, बच्चों पे हुआ या बच्चों पे हुआ, हायर में नहीं हुआ। तो वो सारे पॉइंट्स हम अध्ययन की आवश्यकता या शोध के औचित्य में करते हैं। इसके बाद हम देखते हैं समस्या कथन। समस्या कथन जो आपका होता है वो यही होता है कि जिस पे हमें अध्ययन करना है। फिर होता है प्रयुक्त चरों का परिभाषीकरण। जो समस्या कथन में जो जो टर्म आते हैं, जैसे कि किन्हीं दो विधियों का तुलनात्मक अध्ययन, जैसे आगमन और प्रयोगशाला, तो प्रयोगशाला विधि इस अध्ययन में क्या आपने माना है, आगमन विधि इस अध्ययन में आपने क्या माना है, उसके अलावा जो इसकी इफेक्टिवनेस देख रहे हैं तो इफेक्टिवनेस क्या होती है, तो जो समस्या में आपके टेक्निकल टर्म आते हैं उसको हम परिभाषित करते हैं। उसके बाद हम लिखते हैं शोध के उद्देश्य कि हम ये उद्देश्य क्यों, हमारे क्या क्या उद्देश्य है, तो जो आपके आउटकम मिलते हैं उनको पूरा करने के लिए तो आप उद्देश्य बनाते हैं कि आ, हम इस चीज़ का अध्ययन करेंगे, इस चीज़ का अध्ययन करेंगे, तो सारी चीज़ें आपके शोध के उद्देश्य में हो गई। फिर परिकल्पना यानी क्या, टेंटेटिव आंसर, कि इस समस्या का कोई एक प्रस्तावित उत्तर होगा कि हो सकता है कि आगमन विधि ज़्यादा आपकी इफेक्टिव हो, प्रयोगशाला कम, या प्रयोगशाला ज़्यादा इफेक्टिव हो, आगमन विधि कम, या हो सकता है दोनों में कोई सार्थक अंतर नहीं। आपने पहले ही परिकल्पना पढ़ी, सारी चीज़ें मैंने पढ़ा दी आपकी, लगभग दो पॉइंट्स आपके बचे थे, यही आलेख वाला और शोध की नैतिकता, वो हम जल्दी से यहाँ पे कवर अप करेंगे। फिर आप देखिए कि शोध के उद्देश्य के बाद परिकल्पना, परिकल्पना के बाद शोध का परिसीमन, एक ऐसी सीमा जिसके अंदर हम कार्य करेंगे। जैसे हमें अध्ययन करना है प्राइमरी स्तर पर, तो हमने एक परिसीमन कर दिया कि कक्षा चार और पाँच पे ही करेंगे। अब पता चला एक से तीन, एक से पाँच करने लगे तो ज़्यादा लग गया, या हम पूरी दुनिया में तो करेंगे नहीं, तो हम जौनपुर डिस्ट्रिक्ट में कर दिया हमने, या इलाहाबाद डिस्ट्रिक्ट में कर दिया। तो इस प्रकार से हम अध्ययन करते हैं, तो उसको सीमित, एक सीमित एक सीमा के अंदर कि इसी के अंदर अध्ययन करेंगे। फिर वो हमारा अभिकल्प आता है। अभिकल्प में क्या, कौन सी विधि, जैसे प्रयोगशाला विधि है, ऐतिहासिक विधि, दार्शनिक विधि, कौन सी विधि यूज़ कर रहे हैं। इसके अलावा क्या, किस अभिकल्प में, जैसे प्रयोगशाला है तो पूर्व पश्च पूरा वो आप स्ट्रक्चर बनाएंगे। जनसंख्या क्या है, मतलब जिस पे आप रिजल्ट आप इंटरप्रिटेट करेंगे, ठीक है। तो जैसे हमने लिया कि प्राथमिक विद्यालय के बच्चों पे आगमन विधि एवं प्रयोगशाला विधि के आ, प्रभावशीलता का तुलनात्मक अध्ययन, तो उस पे हम ये जनसंख्या हमारे प्राथमिक स्तर के बच्चे आ जाएंगे। क्या कहाँ, पूरी दुनिया के नहीं, आप जिस स्तर पे ले रहे हैं, उत्तर प्रदेश के या आपके जौनपुर डिस्ट्रिक्ट के। उसके बाद न्यादर्श, अब पूरे बच्चों पे तो करेंगे नहीं, उसमें से कोई एक स्कूल दो स्कूल लेंगे, तो वो आपके पर्टिकुलर न्यादर्श होंगे कि इस क्षेत्र के इस विद्यालय से हमने लिया। फिर आपका न्यादर्शन किस विधि से लिया, तो आपने रैंडम विधि से ले लिया, लॉटरी विधि से ले लिया, या स्वदेश प्रक्रिया से ले लिया, किसी भी विधि से आपने लिया तो वो न्यादर्शन हो गया। उपकरण कौन सा यूज़ करेंगे, प्रश्नावली आपका, या आपका चेकलिस्ट, इंटरव्यू क्या आप करेंगे। फिर सांख्यिकी विधियाँ, जब उसको आप डाटा लेंगे तो उसको आपको सॉल्व करना पड़ेगा, तो सॉल्व किस विधि से करेंगे, टी टेस्ट लगा रहे हैं, एफ टेस्ट लगा रहे हैं या काई स्क्वायर लगा रहे हैं, तो आपको यहाँ बताना पड़ेगा कि कौन सी विधियाँ आपकी यूज़ करेंगे। उसके बाद हम लिखते हैं शैक्षिक निहितार्थ, मतलब जो हमने समस्या ली उसका उसका क्या निहितार्थ है, अर्थात जब अगर हमें ये रिजल्ट मिला तो ये शिक्षा में ये प्रभाव डालेगा, ये इस प्रकार से हमारी शैक्षिक व्यवस्था को संपन्न बनाएगा, इस प्रकार से। फिर प्रस्तावित रूपरेखा कि इसमें दिखाते हैं कि चैप्टर वन क्या होगा, चैप्टर टू क्या होगा, चैप्टर थ्री क्या होगा, चैप्टर फोर क्या होगा, पहले हम बता देंगे। लास्ट में आपका संदर्भ ग्रंथ सूची होता है, उसमें भी मैंने आपको पहले ही बता दिया, तीन मॉडल से आप लिखते हैं, जिसमें अक्सर हम A P A model use करते हैं। देखिए मेरे पास एक Synopsis है, मेरी खुद की है, तो यहाँ पे हमने क्या किया, फ्रंट पेज लिया है। उसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ प्रस्तावना लिया और कुछ चीज़ें आपकी टेक्निकली दिखा दूँ। ये देखिए आपका संदर्भ ग्रंथ सूची यहाँ पे हमने लिखी है किस प्रकार से ए पी ए मॉडल से। तो यहाँ पे नाम, पहले उपनाम अग्रवाल जेसी उन्नीस सौ निन्यानवे, फिर हमने पॉइंट लिया है, ठीक है, कौन से कौन सी बुक है, क्या पब्लिकेशन है, कहाँ की है। तो इस प्रकार से हम लेते हैं। वेबसाइट को यहाँ पे डालते हैं, कहाँ से रिट्राइव किया, पी डी एफ आपने एन सी एफ का लिया कि कहाँ से लिया, ये सारी चीज़ें आपको दिखानी पड़ती हैं। और सीक्वेंस वाइज अ पहले है, फिर ग, फिर यहाँ पे देखिए प, फिर ब, मतलब जैसे आपका सीक्वेंस रहता है उस प्रकार से। इसके अलावा जो प्रस्तावित रूपरेखा आप देखिए, प्रथम अध्याय ये, द्वितीय ये, तृतीय ये, लास्ट में सारांश, संदर्भ का सूची, ये आपने भी बता दिया। इसके अलावा देखिए यहाँ पे सारे स्टेप आपके यहाँ पे फॉलो होते हैं इस Synopsis के लिए। अब दूसरी बात, जब हमने शोध कर लिया, ये पास हो गया तो आप शोध में लग जाते हैं, तो आप एक एक स्टेप करते हैं, डाटा कलेक्ट करते हैं, हर चीज़ करते हैं। जब आपका रिजल्ट मिल जाता है तो आप क्या कहते हैं, डिसर्टेशन, जैसे लघु शोध करते हैं या शोध, दो ही में होता है। तो आप ऐसे Thesis बनाते हैं, Thesis इसमें भी देखिए ऐसे फ्रंट पेज होता है। फ्रंट पेज ये मेरा डिसर्टेशन है एम एड का। मैं आपको इसलिए बताना चाहती हूँ कि आपके जितने कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होते जाएँ धीरे धीरे धीरे। अभी बहुत ज़्यादा लग रहा होगा, यहाँ आप पढ़ लेंगे ना तो कुछ नहीं है, बहुत ही ईजी है, बहुत ही प्रॉपर स्टेप होते हैं। एक बार अगर आपने जान लिया तो फिर आपको पढ़ने की जरूरत नहीं। अब देखिए यहाँ पे क्या क्या स्टेप होते हैं, पहले हम वहाँ बताएंगे, फिर मैं इसमें आपको दिखाऊंगी। अब देखिए यहाँ पे यहाँ पे मुख्य पृष्ठ होता है, जैसे मैंने आपको दिखाया, प्रमाण पत्र होता है, प्रमाणित किया जाता है। आप देखते चलिए, नहीं तो आप भूल जाएंगे। तो प्रमाण पत्र जो मेरा मिला हुआ है यहाँ पे, वो आपको देखिए कि हमें आ, ये बोला गया कि आप इस शोध को कर सकते हैं। तो ये देखिए इस प्रकार से प्रमाण पत्र है। यहाँ पे आपके प्रिंसिपल या जो आपके निर्देशक हैं, विभाग विभागाध्यक्ष हैं, प्राचार्य हैं यूनिवर्सिटी के जो रहते हैं, वो सब यहाँ पे लिखते लिखा जाता है कि प्रमाणित किया जाता है कि ये ये मेरे निर्देशन में ये कार्य कर रही हैं और इनका टॉपिक ये है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आपका होता है प्राकथन। तो प्राकथन जैसे बुक में होता है, बुक आप खोलिए कोई भी, प्राकथन पहला स्टेप होता है, वैसे इसमें भी आप प्राकथन लेते हैं। फिर आभार, आभार में आप जैसे देखते हैं कि माता को डिवोट कर दिया आपने, मतलब उनको समर्पित कर दिया, पिता को, गुरु को, पत्नी को। तो बहुत सारे लोग बहुत लोगों को जो है समर्पित करते हैं कि हमारे अध्ययन में इन्होंने सहायता की, गुरु को, आपके निर्देशक को, अन्य टीचर को, किसी स्पेशल फ्रेंड को, तो आप आभार व्यक्त करते हैं। उसके बाद विषय सूची होती है, तो विषय सूची जैसे इंडेक्स, जैसे इसमें भी इंडेक्स होगा, तालिका एवं आरेख सूची, जहाँ जहाँ आपकी जो तालिका आपने ग्राफ यूज़ किया है, आपने कोई फिगर यूज़ किया है, आप यही बता दीजिए, ताकि वो तुरंत उसको क्या, यहाँ आपने तालिका सूची बनाई है वो तुरंत यहाँ से खोज ले। जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ कि किस प्रकार से तालिका सूची बनाई जाती है और क्यों बनाई जाती है, ताकि आप पहले ही पेज देखिए, आरेख और तालिका सूची की बात की है तो विवरण, नाम लिखिए, पेज किस पे है, पॉइंट लिखिए, कितने आपने आरेख यूज किए, इस प्रकार से। और जो आपका विषय वस्तु है वो सूची आपकी बहुत ही लंबी चौड़ी होती है। इस प्रकार से आपने कौन कौन सी चीज़ें यूज़ की, यहाँ पे सारा डाटा आपको देना होता है। इसके अलावा फिर हम अध्यायीकरण करते हैं। अध्यायीकरण में जैसे आपका प्रथम अध्याय है, प्रस्तावना या भूमिका, यहीं पे जो आपने यहाँ प्रस्तावित किया उसी को यहाँ करना है। दूसरा संबंधित साहित्य का सर्वेक्षण, इसमें कौन कौन से आपने बुक्स पढ़ी, क्या किस पे किस पे पहले किसने अध्ययन किया, क्या क्या किया, वो सारी चीज़ें आप देते हैं। अभिकल्प एवं विधि, वही वाली जो यहाँ पे आपने प्रस्तावित किया तो वहीं आप करेंगे। फिर है प्रदत्त विश्लेषण। अब यहाँ विधि तक तो ठीक है, अब आपका डाटा जो मिला, जैसे आपने टूल यूज़ किया साक्षात्कार, तो नंबर देंगे, तो नंबर को आप कंपेयर करेंगे ना कि हाँ प्रयोगशाला के नंबर को और आगमन विधि के नंबर को, तो कंपेयर करते हैं। तो यहाँ पे आप विश्लेषण करते हैं, अर्थात उसमें जो टेस्ट आपने सांख्यिकी विधि का वो लगाएंगे, उसकी व्याख्या करेंगे, जो रिजल्ट मिलेगा फिर नेक्स्ट अध्याय में क्या क्या शैक्षिक निहितार्थ है, यहाँ जो आपने लिखा उसको और एक्सपेंड करके, और भावी शोध सुझाव, अर्थात इस विषय पे और कौन कौन से अध्ययन हो सकते हैं ये भी आप बताते हैं। इसके बाद आपका आता है सारांश। देखिए यहाँ सारांश नहीं होता क्योंकि हमने अध्ययन नहीं किया, ये फ्यूचर टेंस में होता है, लेकिन ये पास्ट टेंस में होता है, आप करने के बाद इसको करते हैं। तो यहाँ सारांश भी लिखते हैं, तो सारांश में आप पूरी Synopsis को पास्ट टेंस में कर देते हैं, ठीक है। मतलब आपने ये ये किया, ये आपका रहा, मोटा मोटा आपने जो पूरा किया। अगर कोई पूरा नहीं पढ़ पा रहा है तो सारांश पढ़ के ऐसा आपका जान जाए, बहुत ही मॉडिफाइड रूप से आप अगर लिख लेंगे तो सारांश पढ़ के वो क्या करेगा, जान जाएगा कि कैसे आपने अध्ययन किया। फिर आपका यही संदर्भ सूची है, उसमें परिशिष्ट लगता है। अब देखिए मैंने परिशिष्ट में क्या क्या लगाया, परिशिष्ट में आप कौन कौन सी चीज़ें यूज़ करते हैं, जैसे जो आपने टूल यूज़ किया उसकी दो चार कॉपी, जो बच्चों का आपने यूज़ किया होता है, मैंने कॉन्सेप्ट मैपिंग पे किया था तो वो मैंने यहाँ पे लगाया, जिन जिन बच्चों का किया है यहाँ पे मैंने लगाया है कि कौन कौन से चीज़, आपका ना प्रमाण पत्र ओरिजिनल लगा दीजिए जो आपका प्रूव हुआ है, जहाँ जहाँ आप गए थे वहाँ का प्रमाण पत्र लगा दीजिए, और जो आपकी चीज़ें हैं वो परिशिष्ट जैसे कहते हैं ना एक्सेस में लास्ट में टेबल लगा देते हैं, जैसे लॉग का आप लॉग टेबल रहता है उसकी वैल्यूज़ लगा देते हैं, तो बुक में जैसे होता है परिशिष्ट वैसे आपके इसमें बन एक तरह से पूरी बुक होती है ये। और ये क्या होता है, एक प्रस्ताव होता है।
जो अनुमोदित करने के लिए आप करते हैं। इसके अलावा आप जो पब्लिश कराते हैं, आपने पहले ये प्रस्तावित किया और ये करने के बाद आपने Thesis बनाई, उसके बाद जब आप नेक्स्ट स्टेप में जाते हैं तो क्या कहते हैं कि paper कितने पब्लिश हुए, तो paper क्या कहीं आर्टिकल आपका पब्लिश होता है। तो देखिए मेरा एक जो पब्लिश हुआ मैं आपको दिखा रही हूँ, बहुत ही थोड़ा सा, जैसे ये बनाया आपने वैसे ही होता है, ये भी पास्ट टेंस में होता है, आप कर चुके होते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहली चीज़, यहाँ पे आप टॉपिक लिखते हैं और यहाँ पे स्टार दे के अपना नाम, अपने गाइड का नाम, सुधांशु सर के अंडर में मैंने किया और उनसे मैंने बहुत सीखा है और मैं कृतज्ञ हूँ कि मैंने अगर रिसर्च की ए बी सी डी जानी तो उनकी वजह से। तो यहाँ पे मैंने गाइड का नाम लिखा और यहाँ पे स्टार देने पे तो इसका सिक्सटी परसेंट, वन स्टार पे सिक्सटी परसेंट मिलता है और टू स्टार पे फोर्टी परसेंट, मतलब वरीयता आपको क्रेडिट मिलता है, ठीक है। उसके बाद आप जो बॉक्स बनाते हैं वो सारांश लिखते हैं। ये देखिए जर्नल की बात मैं कर रही हूँ, कैसे जर्नल पब्लिश होता है। उसके बाद आप वैसे ही प्रस्तावना छोटे में, फिर शोध के आप प्रस्तावना में ही सारी चीज़ें वो कर दीजिए, शोध के उद्देश्य, परिकल्पना, कौन सी विधि, जो जो आपने Synopsis बनाया छोटे छोटे में, फिर यहाँ पे जैसे आपने लिखा वैसे वैसे लिखिए। बस इसमें याद रखिएगा कि इसमें सारांश पहले ही बॉक्स में लेते हैं क्योंकि लोग यही पढ़ते हैं, पूरा कोई नहीं पढ़ता, ठीक है। तो ये आपकी आलेख होते हैं कौन कौन से शोध के दौरान हमको जानने आवश्यक है। और इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें आपको पढ़नी है, बहुत सारे पॉइंट मैंने कवर अप कर दिए हैं, ध्यान से आप पढ़ेंगे तो हो सकता है आपको टफ लगेगा, बोलेंगे ऐसे बका दी, लेकिन इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। पूरी बुक आप पढ़ डालें नहीं समझेंगे, छोटी छोटी टेक्निकल पॉइंट आपने पढ़ लिया है। एक आपका पॉइंट और बचा है शोध की नैतिकता, उसके बाद रिसर्च का पोर्शन आपका खत्म हो गया। और लेकिन फिर भी मुझे अगर कोई टॉपिक ऐसा लगता है कि हाँ मुझे इसको अलग से पढ़ा देना चाहिए तो मैं आपको पढ़ा दूंगी। आप अपनी समस्याएं कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और जो भी आपको लग रहा है कि ये कमियां रह गई, ये तैयारी नहीं, देखिए अब बहुत सारी प्रॉब्लम्स हम लोग फेस कर रहे हैं, उसके बावजूद हम सोच रहे हैं कि आपका नुकसान ना हो, लेकिन आप भी थोड़ा सा सपोर्ट करिए, खुद भी पढ़िए और हम आपको मार्गदर्शन करते रहेंगे। अपनी समस्याओं को कमेंट बॉक्स में लिखिए, हमको प्रतिपुष्टि प्रदान करिए और अध्ययन करते रहिए।